हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग कक्षा चौथी हिंदी का पाठ 18 पिंजरे का जीवन नामक पाठ को पढ़ेंगे और इसका प्रश्न और अभ्यास भी देखेंगे। मनुष्य हो या पशु पक्षी, बंधन किसी को पसंद नहीं। बंधन यानी कि कहीं पे बांध करके या कहीं पे बंद करके रखना। मनुष्य अपने स्वार्थ साधन, सेवा और मनोरंजन के लिए पशु पक्षियों को पालता है। मनुष्य क्या करता है? अपने स्वार्थ या साधन, सेवा और मनोरंजन के लिए। सेवा किस प्रकार से लेता है? जैसे कि गाय से दूध लेता है और जो घोड़े होते हैं उनसे एक जगह से दूसरे जगह जाता है, तो ये इस प्रकार का सेवा हुआ। और जो कुत्ता होता है वो क्या करता है? रखवाली करता है। मनोरंजन के लिए, मनोरंजन के लिए भी बहुत सारे जानवरों को पाला जाता है, जैसे कि पक्षियों को या बंदर, हाथी इत्यादि को के लिए पशु पक्षियों को पालता है। वे विवशता में बंधन में बंधते हैं। विवशता मतलब उनके पास कोई और उपाय नहीं होता, विवश होते हैं, इसीलिए बंधन में बंध जाते हैं। जबकि वे मन से स्वच्छंद जीवन स्वच्छंद जीवन जीना चाहते हैं। जबकि कोई भी प्राणी जो है वो क्या चाहता है? एक स्वतंत्र जीवन जीना चाहता है। इस कविता में बंदी तोते को सुखी जानकर एक मैना स्वयं उसके स्थान पर बंदी बन जाती है और तोते को स्वतंत्र कर देती है। यहाँ पे चित्र में भी देख सकते हैं कि ये जो मैना है उसे लगता है कि तोता का जीवन सुखी है, इसीलिए वह तोते को वहाँ से स्वतंत्र करके खुद वहाँ पे बंदी बन जाती है। लेकिन बाद में वह पिंजड़े के जीवन से दुखी होती है। बाद में मैना दुखी हो जाती है। पाठ को पढ़ते हैं, अर्थ समझते हैं, उसके बाद प्रश्न और अभ्यास भी देखेंगे। पिंजरे के तोते से बोली छत पर बैठी मैना, बड़े मजे से तुम रहते हो, बोलो ये सच है ना। बैठे बैठे मिल जाते हैं भांति भांति के व्यंजन, काश मुझे भी मिल पाता जो इस पिंजरे का जीवन। भोजन और जल की तलाश में हम दिन रात भटकते, तब जाकर दो चार अन्न कर अपने पल्ले पड़ते। उस पर हरदम चिड़ी मार का डर रहता है मन में, हिंसक जीव जंतुओं का भीषण खतरा है वन में। तोता बोला अगर सोचती हो सुख है पिंजरे में, मुझे निकालो आओ अंदर मैं जाता हूँ वन में। तुम ले लो पिंजरे का सुख मैं लूँ जंगल की पीड़ा, बड़े मजे से रहना इसमें करना निस दिन क्रीड़ा। मैना ने खोला दरवाजा जैसे ही पल छिन में, मैना को अंदर कर तोता खुद उड़ गया गगन में।
चार दिनों में ही वह मैना अंदर तड़प रही थी, उड़ने को आकाश में ऊँची तबीयत फड़क रही थी। भांति भांति के भाते थे उसको ना कोई व्यंजन, ना आराम सुहाता उसको ना पिंजरे का जीवन। अब हम लोग इस पाठ का अर्थ समझते हैं। यहाँ पे कविता के जो प्रथम जो इसका पंक्ति है उसमें हम लोग इसका अर्थ पहले देखते हैं। पिंजरे के तोते से बोली छत पर बैठी मैना, बड़े मजे से तुम रहते हो, बोलो ये सच है ना। पिंजरे में जो तोता बंद है उससे छत पर बैठी हुई मैना कहती है कि तुम तो बड़े मजे से रहते हो, बताओ ये सच है ना। बैठे बैठे मिल जाते हैं भांति भांति के व्यंजन, काश मुझे भी मिल पाता जो इस पिंजरे का जीवन। अब जो मैना है वह तोता से कह रही है कि तुमको तो बैठे बैठे भांति भांति के व्यंजन यानी कि तरह तरह के व्यंजन मिल जा रहे हैं, काश मुझे भी पिंजरे का ये जीवन मिल पाता। मैना क्या सोच रही है कि तोता को बैठे बैठे ही अलग अलग प्रकार के भोजन मिल जा रहे हैं, काश उसे भी इस प्रकार से मिल पाता। आगे की पंक्तियां हैं, भोजन और जल की तलाश में हम दिन रात भटकते, तब जाकर दो चार अन्न कर अपने पल्ले पड़ते। मैना जो है तोता को बता रही है कि भोजन और जल की तलाश में, तलाश मतलब खोज में, हम दिन रात भटकते हैं, ऐसा कौन कह रही है? मैना। तब जाकर दो चार अन्न कल अपने पल्ले पड़ते, तब जाकर के हमको दो चार अन्न के दाने मिलते हैं। मैना अपना दुख बता रही है इन पंक्तियों में कि हम दिन भर भोजन की तलाश में भटकते रहते हैं। आगे की पंक्तियां हैं, उस पर हरदम चिड़ी मार का डर रहता है मन में, हिंसक जीव जंतुओं का भीषण खतरा है वन में। उस पर हरदम चिड़ी मार, चिड़ी मार मतलब चिड़िया को मारने वाला। मैना बता रही है कि हम दिन रात भोजन की तलाश में यहाँ से वहाँ भटकते रहते हैं और उस पर भी चिड़ी मार का डर हमेशा मन में बना रहता है। चिड़ी मार मतलब चिड़िया को मारने वाला। हिंसक जीव जंतुओं का भीषण खतरा है वन में, और वन यानी कि जो जंगल है वहाँ पे हिंसक जीव जंतुओं यानी कि हिंसा करने वाले जीव जंतुओं का बहुत ही अधिक खतरा है। तोता बोला अगर सोचती हो सुख है पिंजरे में, मुझे निकालो आओ अंदर मैं जाता हूँ वन में। अब तोता क्या कहता है मैना से कि अगर तुम्हें ऐसा लगता है कि पिंजरे में सुख है तो तुम मुझे निकालो और स्वयं अंदर आ जाओ, मैं वन में चला जाता हूँ। ऐसा कौन कह रहा है? तोता कह रहा है। किससे? मैना से।
तुम ले लो पिंजरे का सुख, मैं लूँ जंगल की पीड़ा, बड़े मजे से रहना इसमें करना निस दिन क्रीड़ा। अब आगे तोता क्या कहता है मैना से कि तुम पिंजरे का सुख ले लो, क्योंकि मैना को क्या लगता है कि पिंजरे में बहुत ही सुख है, भांति भांति के व्यंजन मिल जाते हैं, हिंसक जीव जंतुओं का खतरा भी नहीं है जबकि जंगल में है। इसलिए तोता कहता है कि अगर तुम्हें ऐसा लगता है कि पिंजरे में सुख है तो तुम पिंजरे को ले लो, तुम ले लो पिंजरे का सुख, मैं लूँ जंगल की पीड़ा। और तोता कहता है कि मैं जंगल की पीड़ा ले लेता हूँ, बड़े मजे से रहना इसमें करना नहीं से दिन क्रीड़ा। क्रीड़ा क्रीड़ा मतलब खेल। जो तोता है वह मैना से कहता है कि तुम बड़े मजे से इसमें रहना पिंजरे में। मैना ने खोला दरवाजा जैसे ही पल छिन में, मैना को अंदर कर को तोता खुद उड़ गया गगन में। मैना ने जैसे ही पिंजरे का दरवाजा खोला तो मैना को अंदर करके तोता उसी पल गगन में उड़ गया। गगन मतलब आकाश, आसमान, ठीक है, आसमान में उड़ जाता है। चार दिनों में ही वह मैना अंदर तड़प रही थी, उड़ने को आकाश में ऊंचे तबीयत फड़क रही थी। मैना जो है वो चार दिनों में ही अंदर तड़प रही थी, क्योंकि पिंजरे का जीवन कैसा है, पिंजरे में भोजन तो मिलेगा लेकिन उड़ने के लिए नहीं मिलेगा, जबकि कोई भी जीव इस प्रकार का बंधन पसंद नहीं करता और जो पक्षी होते हैं उनको उड़ना पसंद होता है। इसीलिए अंदर में चार दिनों में ही मैना तड़प रही थी। किस चीज़ के लिए? बाहर निकलने के लिए, ठीक है। उड़ने को आकाश में ऊंचे तबीयत फड़क रही थी और आकाश में ऊंचा उड़ने के लिए वो चाहती थी और उसका तबीयत भी इस लिए क्या हो रहा था, खराब हो रहा था। आगे है, भांति भांति के भाते थे उसको ना कोई व्यंजन, ना आराम सुहाता उसको ना पिंजरे का जीवन। भांति भांति के यानी कि तरह तरह के भाते यानी कि अच्छे लगते, भांति भांति के व्यंजन भी मैना को अच्छे नहीं लगते थे। ना आराम सुहाता उसको ना पिंजरे का जीवन, मैना को ना तो आराम अच्छा लगता था और ना ही पिंजरे का जीवन। अब हम लोग इसका शब्दार्थ देखते हैं। पहला है भांति भांति यानी कि तरह तरह, व्यंजन खाने की अच्छी वस्तुएं, हिंसक यानी कि मारने वाला, छिन्न क्षण, छिन्न मीन्स होता है क्षण, चिड़ी मार पक्षियों को पकड़ने तथा मारने वाला जिसको कि शिकारी भी कहते हैं, भीषण भयंकर, क्रीड़ा यानी कि खेल, सुहाना मनोहर या अच्छा लगना, पल छिन थोड़ी देर में। अब हम लोग इस पाठ का प्रश्न और अभ्यास देखेंगे।
प्रश्न नंबर पहला है, इस कविता में किस किस पक्षी के बीच बातचीत बताई गई है? इसका उत्तर होगा, इस कविता में तोता व मैना के बीच बातचीत बताई गई है। प्रश्न नंबर दूसरा, पक्षी के लिए पिंजरे का जीवन दुखदाई क्यों होता है? इसका उत्तर होगा, पक्षी खुले आकाश में उड़ने वाला जीव है, इसलिए पिंजरे का जीवन उसके लिए दुखदाई होता है। प्रश्न नंबर तीसरा है, अगर तुम्हें खाने पीने आराम करने का सारा सामान रखकर किसी कमरे में बंद कर दिया जाए तो तुम्हें कैसा लगेगा? अपने शब्दों में लिखो। उत्तर, अगर हमें खाने पीने आराम करने का सारा सामान रखकर किसी कमरे में बंद कर दिया जाए तो हमें अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि वहाँ हमें कैदी का जीवन व्यतीत करने जैसा लगेगा। हम बाहर घूम फिर नहीं पाएंगे। प्रश्न नंबर चौथा है, पिंजरे के बाहर रहने वाली मैना ने पिंजरे में बंद तोते से यह क्यों कहा, बड़े मजे में तुम रहते हो? उत्तर होगा, पिंजरे में रहने वाले पक्षी को बिना प्रयास के ही विभिन्न प्रकार के खाने की वस्तुएं मिल जाती हैं, इसलिए मैना ने पिंजरे में बंद तोते से कहा, बड़े मजे में तुम रहते हो। प्रश्न नंबर पांचवा, पिंजरे में बंद हो जाने पर मैना दुखी क्यों रहने लगी? उत्तर होगा, पिंजरे में बंद हो जाने पर मैना दुखी रहने लगी क्योंकि वह स्वतंत्र विचरण नहीं कर सकती थी। प्रश्न नंबर छठवां है, हिंसक जीव जंतुओं का भीषण खतरा है वन में। वन में पक्षियों के हिंसक जीव जंतु कौन कौन से होते हैं? उत्तर होगा, वन में पक्षियों के हिंसक जीव जंतु हैं सांप, बाज, जंगली बिल्ली, कुत्ते तथा अन्य मांसा मांसाहारी जानवर आदि। अब आगे है भाषा अध्ययन और व्याकरण में पढ़ो और समझो। उससे आगे जिसमें प्रश्न नंबर पहला है, ऊपर उदाहरण में बताए शब्दों के अतिरिक्त पुल्लिंग और स्त्रीलिंग शब्द लिखो जिनके लिंग नहीं बदलते। यहाँ देखिए उदाहरण बताया हुआ है, गेंडा और मच्छर दोनों पुल्लिंग शब्द हैं, इनके स्त्रीलिंग रूप नहीं होते। इसी प्रकार चील और मैना स्त्रीलिंग शब्द हैं, इनके पुल्लिंग रूप नहीं होते।